नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका the news launcher के इस यूट्यूब मंच पर। दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अभी कुछ दिनों पहले maharashtra गए थे और वहां उन्होंने एक बड़ा वादा किया। वैसे वादे तो उन्होंने पंद्रह-पंद्रह लाख रुपए आपके, हमके, सब, हमारे सबके घर में देने की बात कही थी कि सबको पंद्रह-पंद्रह लाख रुपए मिलेंगे। पंद्रह लाख रुपए छोड़ दीजिए, पंद्रह पैसा किसी ने नहीं दिया। लेकिन maharashtra को जो वादा किया कि देश का सबसे बड़ा फाइनेंशियल हब बनाएंगे, और क्या वो वादा हकीकत है या फसाना है? अभी इस पर बहस चल ही रही थी कि आपको मैं अभी एक बेहद ना, नायाब खबर देने जा रहा हूं। शायद आपने कल्पना भी नहीं की होगी कि क्या यही gujarat मॉडल है जिस gujarat मॉडल को 2014 से बेचा जा रहा है। बड़ी अजीबोगरीब खबर है। पूरा का पूरा गांव ही एक जीएसटी कमिश्नर ने खरीद लिया और वो जीएसटी कमिश्नर gujarat का है। gujarat में पोस्टेड एक जीएसटी कमिश्नर ने maharashtra में सतारा जिले में झडानी नाम के गांव को खरीद लिया है। अब तक आप प्रधानमंत्री के करीबी माने जाने वाले उद्योगपति का नाम सुनते हैं अडानी, लेकिन अब गांव का नाम भी सुनिए, झडानी, सतारा जिले का, महाबलेश्वर के आसपास का इलाका, जैव विविधता के लिए जाना जाने वाला, यानी बायोडाइवर्सिटी का हब, और उसको लेकर 620 एकड़ में पूरा गांव है। पूरे गांव की जमाबंदी 620 एकड़ की बताई जाती है और वो पूरा का पूरा गांव एक जीएसटी कमिश्नर ने खरीद लिया। ये कहते हुए खरीद लिया कि यहां सरकारी परियोजनाएं लगेंगी, सरकार यहां बड़े-बड़े काम करने वाली है, जबकि हकीकत में वो पूरा गांव निजी तौर पर खरीदा था। पहली बात ये कि सरकार कोई पूरा का पूरा गांव नहीं खरीदती है, क्योंकि गांव के लोगों को रिहेबिलिटेट करना पड़ता है। लेकिन सवाल यह है कि जब खरीदा होगा तो रजिस्ट्री कराई होगी, म्यूटेशन कराया होगा। ये बिना सतारा के जिला प्रशासन के आज लैंड रिकॉर्ड डिपार्टमेंट जो है, लैंड रेवेन्यू डिपार्टमेंट, उसके सहयोग के बिना, उसके अंदर के भ्रष्टाचार का सहारा लिए बिना हुआ नहीं होगा। लेकिन सोचिए, gujarat में पोस्टेड जीएसटी कमिश्नर maharashtra में 620 एकड़ का पूरा का पूरा गांव ही खरीद ले और निजी तौर पर खरीद ले, बायोडाइवर्सिटी के लिए जो इलाका बेहद संवेदनशील है उस इलाके को खरीद ले, तो आप सोच सकते हैं कि भारत में भ्रष्टाचार का कैंसर किस तरह से फैल चुका है। भ्रष्टाचार अब इस देश में छोटी-मोटी बीमारी नहीं बल्कि एड्स और कैंसर से भी ज्यादा खतरनाक हो चुका है। और ये मामला प्रकाश में तब आता है जब नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने, एनजीटी, इस मामले के ऊपर सतारा के डीएम और दूसरे प्रशासनिक अधिकारियों को नोटिस जारी करती है। क्या इसी के लिए यही फाइनेंशियल हब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बना रहे हैं? क्योंकि उनके गृह राज्य का एक जीएसटी कमिश्नर महाराष्ट्र में आकर के जमीनों का वारा न्यारा करे। कौन सा हब बना रहे हैं नरेंद्र मोदी? किस ढंग की बातें हो रही है? gujarat मॉडल के साथ साथ gujarat में गांव की क्या स्थिति है और कौन सा gujarat मॉडल है, एचडीआई के पैरामीटर पर gujarat के गांव कहां खड़े हैं, जरा इसको साबरकांठा और बनासकांठा में जाकर देखने की जरूरत है, तभी पता चलेगा कि gujarat के गांव की क्या स्थिति है। लेकिन जीएसटी का टैक्स कई सारे इनडायरेक्ट टैक्सेज को, अप्रत्यक्ष करों को जो केंद्र सरकार और राज्य सरकारों द्वारा लगाए जाते थे, इन सब को खत्म करके एक संविधान संशोधन के द्वारा एक बहुत बड़े वित्तीय सुधार का के दावे के तहत, खोखले दावे के तहत लाया गया था। ढोल बजा करके संसद भवन में नगाड़ा बजा करके जीएसटी लागू करने की घोषणा की गई थी 2017 में। लेकिन आप सबने देखा कि जिस जीएसटी को लेकर के तमाम बातें कही गई, उस जीएसटी में नियुक्त किया गया जो इलाके का जीएसटी कमिश्नर होता है वो इतना भ्रष्ट निकला, इतना भ्रष्ट निकला कि भ्रष्टाचार की सारी सीमाओं को पार कर दिया। आपने सोच, आप सोचते होंगे कि कहीं कहीं कोई खबर आती है कि किसी बड़े देश ने कोई आइलैंड खरीद लिया और उस आइलैंड की स्थिति कितनी होती है, उस आइलैंड का एरिया कितना होता है, वो भारत के गांव के जितना होता है। लेकिन कोई देश कोई आइलैंड खरीदता है और यहां स्थिति यह है कि एक जीएसटी कमिश्नर ही एक आइलैंड के बराबर का गांव खरीद लेता है। इससे बड़ा भ्रष्टाचार gujarat के अंदर पोस्टेड जीएसटी कमिश्नर का महाराष्ट्र के अंदर जाके खरीदा जाने वाला गांव, क्या इस भ्रष्टाचार के पीछे ईडी जाएगी? जो ईडी अरविंद केजरीवाल की स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं को देखते हुए भी जमानत का विरोध करती है और जिस मामले में अब तक उस सबूत नहीं दे पाई है, लगातार मनीष सिसोदिया और उन्हें अरविंद केजरीवाल को जेल में रखती है, जो बिना पक्के सबूत के गलत चार्जशीट के आधार पर, जिस चार्जशीट में वो कोई सबूत नहीं दे पाती, वो संजय राउत को जेल में ले जाती है, वो अनिल देशमुख को जेल में ले जाती है, वो हेमंत सोरेन को जेल में ले जाती है। वो ईडी नरेंद्र मोदी के गृह राज्य में पोस्टेड वहां तैनात एक जीएसटी कमिश्नर तक नहीं पहुंच पाती, जबकि इससे बड़ा भ्रष्टाचार का आरोप इस देश में आपको नहीं मिलेगा कि पूरा का पूरा गांव कोई व्यक्ति खरीद ले। सतारा जिला, आजादी की लड़ाई में सतारा का क्या योगदान है, जो इतिहास पढ़ते हैं वो जानते हैं कि 1942 में ही देश भले ही सैंतालीस में आजाद हुआ, लेकिन उन्नीस सौ, लेकिन 1942 में ही उत्तर प्रदेश के बलिया, बंगाल के तामलुक और महाराष्ट्र में सतारा के लोगों ने आजाद सरकार बना ली थी, ब्रिटिश हुकूमत का खात्मा कर दिया था। उस सतारा जिले की झड़ानी गांव की जमीन पर इस तरह का खेल, इस तरह का भ्रष्टाचार, क्या जीएसटी कमिश्नर के ऊपर कोई जांच होगी? क्या सरकार के पास कोई इंटरनल मैकेनिज्म है कि सत्ताधारी पार्टी के नेताओं और सरकार के अंदर पोस्टेड, सरकार के अधीन काम कर रहे कर्मचारियों के खिलाफ ईडी चली जाए और जांच करे?
एनजीटी ने भी अपनी तरफ से सिर्फ नोटिस देने का काम किया है। एनजीटी या न्यायालय ने उसे अभी तत्काल रद्द भी नहीं किया है, क्योंकि इस तरह का वारा न्यारा भारत जैसे देश में जहां ग्रामवासियों के अधिकारों को सुरक्षित करने की बात होती है, जहां ग्रामीणों के अधिकारों के साथ-साथ आदिवासियों और दलितों के अधिकारों को सुनिश्चित करने की बात होती है, क्या उस गांव में ग्रामीण नहीं रहते? क्या उस गांव में दलित नहीं रहते? क्या उस झडानी गांव में आदिवासी नहीं रहते होंगे? कोई सेक्शन तो रहता होगा, चाहे दलित का हो, आदिवासी का हो, या ग्रामीण परिवेश में अपनी विशिष्ट संस्कृति के साथ अपनी जीविका को, अपने जीवन को भारत के संविधान के दायरे में जो अनेकता में एकता की परिभाषा है उसके तहत जीने वाले लोगों की संख्या होगी। आखिर कैसे इतना बड़ा खेल हुआ कि पूरा गांव बिक गया? और गांव बिका कैसे? सत्ता किसकी थी maharashtra में और क्या डिपार्टमेंट मिला हुआ था? जांच तो इसकी होनी चाहिए। जमीन को लेकर इस देश में कितना बड़ा आंदोलन हुआ है, लोगों ने 2006 में सिंगूर में और 2007 में नंदीग्राम में देखा है। ऐसा आंदोलन जिससे बंगाल में लाल दुर्ग कम्युनिस्ट पार्टी का वाम मोर्चा का शासन उखड़ गया था, वाम मोर्चा का खात्मा हो गया, विधानसभा में एक विधायक उनके नहीं है वहां, वो उस नंदीग्राम और सिंगूर के जमीन के खेल से हुआ था। और उस जमीन को, जल जंगल और जमीन को लेकर जिस हिंदुस्तान में तमाम तरह से नारे की बात होती है, बातों बातें अलग-अलग कही जाती है। शरद पवार को किसानों का नेता लोग मानते हैं, उनके गृह राज्य में अब तक उनकी पार्टी ने भी इस पर सवाल नहीं उठाया। क्या शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट इस पर सवाल नहीं उठाएगी? आखिर gujarat में तैनात एक ऑफिसर को, एक अधिकारी को maharashtra में इतनी बड़ी जमीन की क्या जरूरत थी? और जिस दौर में पर्यावरण को लेकर अंतर्राष्ट्रीय चिंता व्यक्त की जा रही है, उस दौर में इतनी बड़ी जमीन खरीद की अनुमति बायोडाइवर्सिटी के लिए संवेदनशील माने जाने वाले इलाके में क्यों की गई? क्या राज्य सरकार की तरफ से कोई नो ऑब्जेक्शन दिया गया था खरीद के लिए? सब पर अभी मौन साधे हुए हैं लोग, क्योंकि जब सत्ता के पीछे के खिलाड़ी होते हैं तो सामने वाले खिलाड़ी की बदनामी ज्यादा होती है और अंदर खाने खेल हो जाता है। यही खेल सतारा के झडानी गांव में हुआ है। इनका एक जीएसटी कमिश्नर की औकात इतनी बड़ी नहीं है कि 620 करोड़ रुपए का, 620 एकड़ का वो प्लॉट खरीद ले। जीएसटी कमिश्नर के पीछे जो असली गुनाहगार होंगे इस लैंड डील के, वो उसके पीछे होंगे, सफेद पोश होंगे। क्या वहां तक कोई ईडी, कोई जांच एजेंसी पहुंच जाएगी या ग्रीन ट्रिब्यूनल तक ही ये मामला रह जाएगा? इस देश में जमीन को लेकर जितने खेल हो रहे हैं, भट्टा परसौल में एक खेल हुआ था और वहां पर राहुल गांधी बाइक से गए थे, मोटरसाइकिल पर बैठकर राहुल गांधी वहां पहुंचे थे और उसके बाद भट्टा परसौल की घटना ने इस देश की सरकार को इतना झकझोरा, एक्सप्रेसवे बनाने के लिए जो जमीन ली जा रही थी यमुना एक्सप्रेसवे, उस घटना ने इतना झकझोरा उस वक्त मनमोहन सिंह सरकार को कि लैंड एक्विजिशन कानून आ गया, भू अधिग्रहण विधेयक आ गया और उस कानून के बनने के बाद किसानों को उचित दर में मुआवजा भी मिलने लगा। लेकिन वो कानून ये कतई सुनिश्चित नहीं करता कि किस जमीन को अधिग्रहण से वंचित रखा जाना चाहिए और किस जमीन का अधिग्रहण होना चाहिए। वो सिर्फ मुआवजे की बात करता है कि उचित दर मार्केट रेट का दोगुना और एस सी एस टी की जमीन है, यानी अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति की जमीन है, तो मार्केट रेट का तीन गुना पैसा मिलना चाहिए, सरकारी रेट से नहीं बल्कि मार्केट रेट, और उसका दोगुना या तीन गुना। लेकिन जमीन के संवेदनशील मुद्दे और जमीन के यूटिलाइजेशन, उसकी उपयोगिता कि कौन सी जमीन किस काम की है, किस पर्पस से ली जा रही है, उसमें सिर्फ इतना कहा गया कि एक तय समय सीमा में, जो भू अधिग्रहण का कानून में लिखा गया कि एक तय समय सीमा में यदि जिस प्रोजेक्ट के लिए जमीन ली गई वो प्रोजेक्ट पूरा नहीं हुआ तो ग्रामवासियों को और किसानों को जमीन वापस कर दी जाएगी। क्या ऐसा कोई केस आपने सुना है कि जमीन वापस किया गया हो? कानून कागजों पर आ गया लेकिन खेल होता रहा। और यहां तो सरासर सफेद झूठ जैसी बात है कि जीएसटी कमिश्नर जमीन रजिस्ट्री करवाता है, यह कहकर जमीन रजिस्ट्री करवाता है कि सरकारी परियोजना के लिए। उसे यह अधिकार किसने दिया? एक टैक्स वसूलने वाले, एक इनडायरेक्ट टैक्स वसूलने वाले अधिकारी को जमीन खरीद का अधिकार किसने दिया? और बड़ा सवाल यह है कि उसकी इस दलील के आधार पर किस भ्रष्ट अधिकारी ने या अधिकारियों के समूह ने इस प्रकार के लैंड डील को अमली जामा पहनाने में अपना योगदान दिया। maharashtra gujarat के बीच राजनीतिक रूप से फिलहाल मामला वैसे ही गर्म है। gujarat लॉबी पूरे देश में जितनी बड़ी चर्चा का विषय नहीं है, उससे कहीं ज्यादा चर्चा का विषय maharashtra में है, खासकर गुवाहाटी मॉडल के तहत सरकार बनने के बाद। gujarat के maharashtra के विधायकों को पहले सूरत और फिर गुवाहाटी ले जाने के बाद, और उस परिस्थिति में gujarat में तैनात एक जीएसटी कमिश्नर, एक सरकारी मुलाजिम, एक पूरे के पूरे गांव को खरीदने चला जाता है, तो आने वाले वक्त में सियासत कैसी होगी? और सियासत से भी ज्यादा सामाजिक आंदोलनों के लिए जाने जाने वाले maharashtra में समाज किस ढंग से खड़ा होगा? वो समाज जो मराठा आरक्षण के मुद्दे के को लेकर एक बेहद साधारण से दिखने वाले व्यक्ति मनोज जारंगे पाटिल के पीछे खड़ा हो जाता है, उस maharashtra में जहां सोशल जस्टिस के आंदोलनों की एक बड़ी भूमिका रही है, सोशल रिफॉर्म्स मूवमेंट की एक बहुत लंबा और स्वर्णिम इतिहास रहा है, वहां अब क्या जमीन को लेकर आंदोलन होगा?
वहां अब क्या पर्यावरण को लेकर आंदोलन होगा? वहां अब क्या क्लाइमेट चेंज को लेकर आंदोलन होगा? वहां अब क्या भ्रष्टाचार और जमीन, ये दोनों जो एक दूसरे के पर्यायवाची बन चुके हैं, क्या इस मुद्दे को लेकर आंदोलन होगा? आने वाले वक्त में देखा जाना है। लेकिन एक जीएसटी कमिश्नर की इतनी औकात हो गई कि वो पूरा गांव खरीद लेता है। ये सबसे बड़ी सच्चाई है कि भ्रष्टाचार का दीमक किस प्रकार से नरेंद्र मोदी के न खाऊंगा न खाने दूंगा के नारे पर उन्हीं के गृह राज्य में तैनात एक ऑफिसर सरेआम उसकी खिल्ली उड़ा रहा है। वो खिल्ली उड़ाने gujarat में नहीं, पड़ोस के राज्य maharashtra में पहुंच रहा है। तो देखते जाइए आने वाले वक्त में क्या होता है। संसाधनों की बंदरबांट के इस दौर में सरकारी अधिकारी और उनके पीछे कितने सपोत, सफोद, सफेद पोस्ट छिपे हुए हैं, जरा इस खेल को यदि निष्पक्ष जांच हो गई तो देखते जाइए होता क्या है। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।